Hello everyone, I am Ramesh Nishad and welcome you all on behalf of Abhipsa Abhipsa team. And आज के इस वीडियो लेक्चर में हम कवर करने वाले हैं do as directed के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस और आज हम एकदम डिटेल से जानेंगे। पिछले वीडियो लेक्चर में हमने do as directed के पार्ट वन को देखा हुआ था और ये do as directed के पार्ट टू है। यदि आपने पार्ट वन नहीं देखा है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है, आप जा करके देख सकते हैं। So now let's see our question. Our first question is, she helps her mother in kitchen. Make a sentence emphatic using do, does, did. Do, does या फिर did किस में से किसी एक का यूज करके हमें सेंटेंस को क्या करना है, एम्फेटिक बनाना है। एम्फेटिक इट मीन्स जोरदार बनाना है, प्रभावी बनाना है। जैसे आप बोलते हो ना, मैं सुबह जल्दी उठता तो हूँ, I do get up early in the morning. मैंने खाना खाया तो था, I did have a meal. इस तरह से यदि एम्फेटिक इट मीन्स हम जोर दे करके बोलते हैं। जैसे मैं कहूँगा कि तुम पढ़ते तो हो, यू डू रीड, ऐसा। तो do, does and did में से किसी एक का यूज करना है। तो ये डिपेंड करता है ये कौन से टेंस का सेंटेंस है। जैसे प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस की बात आए तो प्रेजेंट इंडेफिनिट में हम किसका यूज करते हैं, डू या फिर डज का यूज करते हैं। पास्ट इंडेफिनिट में हम डीड का यूज करते हैं और फ्यूचर इंडेफिनिट में हम किसका यूज करते हैं, विल डू या फिर शैल डू का यूज करते हैं। तो ये रहा present, past and future, present indefinite, past indefinite and future indefinite. तो यहाँ पे देखिए जो सेंटेंस है ये कौन से टेंस का सेंटेंस है। तो देखिए, she helps mother in kitchen, यानी वह अपनी, वह किचन में अपनी माँ की मदद करती है, यानी प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस या प्रेजेंट सिंपल टेंस। तो इसको हमें एम्फेटिक बनाना है, जोरदार बनाना है, तो सेंटेंस क्या हो जाएगा, वह किचन में अपनी माँ की मदद करती तो है, ऐसा बनाना है। तो देखिए ये प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस है, तो प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में हम डू या फिर डज का यूज करते हैं। अब किसके साथ डू का यूज करेंगे, किसके साथ डज का यूज करेंगे, तो देखिए I, we, you, they and one plus subject. One plus subject means एक से ज़्यादा सब्जेक्ट के साथ, एक से ज़्यादा लोग हैं, एक से ज़्यादा चीज़ें हैं, उसके साथ हम किसका यूज़ करते हैं, डू का यूज़ करते हैं। और डज का यूज़ किसके साथ करते हैं, डज का यूज़ हम ही, सी, इट और वन सब्जेक्ट के साथ, वन सब्जेक्ट यानी एक कोई वस्तु है, एक व्यक्ति है, एक चीज है, उसके साथ हम डज का यूज करते हैं। तो इसको आप याद रखिए। यदि बात आती है पास्ट की तो पास्ट में डिड का यूज करते हैं, इट मीन्स वहां पे कंफ्यूजन वाली बात ही नहीं है, सारे सब्जेक्ट के साथ डिड का यूज करेंगे। और फ्यूचर की बात हो तो विल डू या फिर शैल डू का यूज कर सकते हैं, दोनों करेक्ट रहेगा। तो देखिए यहाँ पे क्या आ जाएगा, she helps mother in kitchen, तो यहाँ पे सी है तो सी है इट मीन्स किस में आएगा, डज, यानी सी में क्या आएगा, डज। तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो इस तरह से होगा, सब्जेक्ट को हम लिखेंगे ही, उसके जस्ट बाद हमें लिखना होता है डू या फिर डज। तो सी के साथ क्या आएगा, डज, तो सी डज। अब देखिए ये जो हेल्प्स है यानी वर्ब के साथ एस जुड़ी, जुड़ा हुआ है तो ये क्या हो जाएगा, हेल्प हो जाएगा, हेल्प्स नहीं रहेगा, यानी वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में आ जाएगी। पास्ट की यदि बात रहेगी तो भी वो फर्स्ट फॉर्म में आ जाएगी। तो देखिए शी डज हेल्प, उसके बाद एज इट इज लिख देंगे हर मदर इन किचन, ये हमारा आंसर हो जाएगा। She does help her mother in kitchen. Now let's see the next question. The teacher was standing blank the students, यानी स्टूडेंट्स के साथ जो टीचर है वो किस पोजीशन में खड़े हुए हैं या खड़े हुए थे। Fill in the blanks with between, among and with. Between, among and with में से किसी एक का यूज करके हमें ब्लैंक को, अ, जो है फिल करना है। तो यहाँ पे देखिए बिटवीन का यूज हम दो व्यक्ति या दो चीज़ों के बीच की बात रहे, यानी कोई व्यक्ति है कोई वस्तु है वो दो चीज़ों के बीच में है या दो वस्तुओं या दो व्यक्तियों के बीच में हो, तब हम बिटवीन का यूज़ करते हैं। दो से ज़्यादा लोग या दो से ज़्यादा चीज़ों के बीच की बात रहे यानी टू प्लस रहे, तब के सेंस में हम अमंग का यूज़ करते हैं। विथ का यूज़ हम साथ के सेंस में करते हैं, यानी किसी के साथ, जैसे मैं अपने फ्रेंड के साथ जाता हूँ, I go with my friend, मैं पेन से लिखता हूँ, यानी पेन के साथ तो लिख रहा हूँ ना, तो आई राइट विथ पेन, इस सेंस में यूज होता है। तो यहाँ पे देखिए जो टीचर थे वो खड़े हुए थे, तो स्टूडेंट्स के बीच में खड़े हुए थे, तो वहाँ पे हम, अ, जो स्टूडेंट्स थे, स्टूडेंट जाहिर सी बात है कि क्लास है तो उसमें दो से ज़्यादा ही बच्चे रहेंगे, तो यहाँ पे क्या अप्रोप्रिएट होगा, अमंग, तो यहाँ पे हम लिखेंगे among. The teacher was standing among the students. Now let's see the next question. The food is nice, the restaurant is dirty. इसमें क्या करना है, दो सेंटेंस है, combine the following sentences into compound sentences. Sentence, compound sentence यानी संयुक्त वाक्य में हमें कंबाइन करना है, दोनों सेंटेंस को जोड़ना है। तो देखिए जो फूड है वो नाइस है, रेस्टोरेंट क्या है, गंदा है, डर्टी है। तो कंपाउंड सेंटेंस बनाने के लिए हम कई सारे कंजंक्शन का यूज करते हैं, जैसे एंड, बट, और, येट, नॉर, और किसका यूज़ करते हैं? इसके अलावा हम जो है सो का भी यूज़ करते हैं। तो इस तरह से कई सारे वर्ड्स हैं जिसका हम यूज़ करते हैं। तो ये कंडीशन पे डिपेंड करता है कि जो सेंटेंसेस है वो कैसे हैं। तो यहाँ पे देखिए, फूड अच्छा है, खाना अच्छा है, रेस्टोरेंट गंदा है, दोनों एक दूसरे के विरोधी है। तो विरोधी है तो हम किसका यूज़ करेंगे यहाँ पे? बट का यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे ऐसा हो जाएगा, द फूड इज नाइस, और ये विरोधी है, कॉमा लिखेंगे, उसके बाद but, but the restaurant is dirty. तो इस तरह से हमारा जो है सेंटेंस हो जाएगा complete compound sentence. The food is nice but the restaurant is dirty. Now let's see the next question. He went to the market yesterday. Change into interrogative sentence. Interrogative प्रश्नवाचक बनाना है। He went to the market yesterday. वह कल बाजार गया था। तो इसको इंटरोगेटिव में क्या बोलेंगे? क्या वह कल बाजार गया था? तो ये कौन सा टेंस है? ये है पास्ट इंडेफिनिट टेंस। वर्ब की first form go, second form went and third form gone. Go, went, gone. अब जैसे हम इंटरोगेटिव सेंटेंस बनाते हैं यानी पास्ट इंडेफिनिट को, तो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में हम चेंज कर देते हैं और इसमें हम किसका यूज करते हैं? हेल्पिंग वर्ब डीड का यूज करते हैं। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? डीड हम लिखेंगे, उसके बाद सब्जेक्ट डिड ही, उसके बाद ये जो वेंट है वो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में चेंज हो जाएगी यानी गो, गो में। तो did he go to market, to the market, फिर क्या हो जाएगा? यस्टरडे। ये हमारा आंसर, ये हमारा आंसर हो जाएगा। और ये जो है क्वेश्चन वाला है तो यहाँ पे क्वेश्चन मार्क लगा देंगे। Did he go to the market yesterday. Okay, now let's see the next question. He is still sleeping, add question tag. Question tag add करना है तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? ही इज स्टिल स्लीपिंग। तो सेंटेंस को हमें एज इट इज लिखना होता है Question Tag में, तो ये हो जाएगा he is still sleeping. As it is sentence को लिखेंगे Question Tag में, उसके बाद कॉमा, फिर यहाँ पे हेल्पिंग वर्ब क्या है? इज है, तो इज को हम लिखेंगे। उसके बाद ये सेंटेंस जो है ये पॉजिटिव है तो इसको हम क्या करेंगे? नेगेटिव, और इसको हम शॉर्ट फॉर्म में लिखेंगे इजंट, आरंट, अलग अलग नहीं लिखना है, इज नॉट नहीं लिखना है। यदि सेंटेंस नेगेटिव होता है तो इसको हम पॉजिटिव रखते, इजंट। उसके बाद जो सब्जेक्ट है वो क्या है? ही है, और ही क्या है? एक प्रोनाउन है, तो हम यहाँ पे प्रोनाउन का यूज करते हैं। और उसके बाद लास्ट में क्वेश्चन मार्क लगाना जरूरी है, यही पहचान है Question Tag की।
तो इस तरह से ही इज़ स्टिल स्लीपिंग, वह अभी भी सो रहा है, क्या वो नहीं सो रहा है, ऐसा होता है Question Tag। Question Tag का कंप्लीट वीडियो मैंने बनाया हुआ है, यदि आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में बॉक्स में जा कर के देख सकते हैं। उसमें मैंने एक एक चीज़ों को, Question Tag को एकदम डिटेल से समझाया हुआ है, तो उस, उस वीडियो को आप एक बार ज़रूर देखिएगा। तो he is still sleeping isn't he, तो इनमें कुछ कुछ चीज़ें हैं जिनको ध्यान देनी है कि जो सेंटेंस पॉजिटिव है तो Question Tag नेगेटिव लगेगा, अगर सेंटेंस नेगेटिव है तो Question Tag पॉजिटिव होगा, यानी जस्ट उल्टा। और कॉमा का यूज़ करना है और क्वेश्चन मार्क का यूज़ करना अनिवार्य है। और लास्ट में हम किसका यूज़ करते हैं, हम प्रोनाउन का यूज़ करते हैं, यानी नाउन की जगह पे प्रोनाउन का यूज़ करते हैं। Now let's see the next question. I sold my bicycle, change into passive voice. Passive voice में चेंज करना है। मैंने अपनी बाइसिकल बेची, अब इसी को पैसिव में कैसे बोलेंगे, मैंने अपनी बाइसिकल बेची, तो इसको क्या बोलेंगे, मेरी बाइसिकल मेरे द्वारा बेची गई, ऐसा। तो पैसिव वॉइस में हमेशा याद रखिए कि पैसिव वॉइस में हमेशा हम वर्ब की थर्ड फॉर्म ही यूज़ करते हैं, चाहे कोई भी टेंस रहे। तो ये जो सोल्ड है, तो ये वर्ब की first form sell, second form sold and third form भी सोल्ड। यहाँ पे देखिए ये जो सोल्ड है ना, ये वर्ब की सेकेंड फॉर्म है, लेकिन हम पैसिव वॉइस में हमेशा वर्ब की थर्ड फॉर्म ही यूज़ करेंगे, यानी सोल्ड। हालांकि दोनों सेम है। तो देखिए पैसिव वॉइस में हम ऑब्जेक्ट को पहले लिखते हैं और जो सब्जेक्ट है उसको लास्ट में लिखते हैं, वर्ब तो बीच में रहती ही है। तो ऑब्जेक्ट क्या है, माई बाइसिकल, ये है हमारा ऑब्जेक्ट। पास्ट इंडेफिनिट की का सेंटेंस है और पास्ट इंडेफिनिट में हम किसका यूज करते हैं, वॉज एंड वर का यूज करते हैं, वॉज एंड वर का यूज करते हैं। अब वॉज का यूज किसके साथ करते हैं, वॉज का यूज हम आई, ही, सी और इट और वन सब्जेक्ट के साथ, वन सब्जेक्ट यानी एक वस्तु, एक व्यक्ति है उसके साथ। वर का यूज किसके साथ करते हैं, वी, यू, दे, दे और वन प्लस सब्जेक्ट यानी एक से ज़्यादा सब्जेक्ट के साथ हम वर का यूज़ करते हैं। वी, यू, दे या वन से ज़्यादा सब्जेक्ट है तब के सेंस में वर का यूज़ करते हैं। तो देखिए माई बाइसिकल कितनी है, बाइसिकल कितनी है, एक है, एक है, इट मीन्स वन सब्जेक्ट। तो माई बाइसिकल यहाँ पे क्या आ जाएगा, वॉज आ जाएगा। तो माई बाइसिकल वॉज, उसके बाद वर्ब, वर्ब लिखेंगे, वर्ब की क्या, third form sold, my bicycle was sold. उसके बाद किसके द्वारा, बाई, उसके बाद सब्जेक्ट क्या है, आई है, तो आई का क्या हो जाएगा, ऑब्जेक्टिव केस में मी हो जाएगा। तो इस तरह से हम लिखेंगे my bicycle was sold by me. तो आई का मी हो गया, वी का अस हो जाता है, यू का यू ही रहता है, ही का हीम हो जाता है, सी का हर हो जाता है। तो इसको आप याद रखिएगा। तो इस तरह से हमारा आंसर हो जाएगा my bicycle was sold by me, यानी मेरी जो बाइसिकल है वो मेरे द्वारा बेची गई। Now let's see the next question. Ravi goes to Mumbai, change into past continuous tense. Past continuous tense में चेंज करना है। Ravi goes to Mumbai, Ravi Mumbai जाता है। अब इसको हम पास्ट कंटिन्यूअस में चेंज करेंगे तो कैसे बोलेंगे, रवि मुंबई जा रहा था। तो पास्ट कंटिन्यूअस में हम किसका यूज करते हैं, हेल्पिंग वर्ब का, वॉज एंड वर का यूज करते हैं। अब किसके साथ वॉज का यूज करते हैं, किसके साथ वर का यूज करते हैं, तो ये सेम रहेगा। वॉज का use I, he, she, it या वन सब्जेक्ट के साथ, और वर का use we, you, they and one plus subject, एक से ज़्यादा सब्जेक्ट के साथ, जैसे दो, तीन, चार, उसके साथ हम वर का यूज करते हैं। तो ये जो रूल है वो सेम रहेगा। तो इसमें हम वॉज एंड वर का यूज़ करते हैं और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ आईएनजी का यूज़ करते हैं, यानी कि कंटिन्यूअस टेंस में हम आईएनजी फॉर्म यूज़ करते हैं। तो यहाँ पे रवि हो जाएगा रवि, उसके बाद रवि एक व्यक्ति है इसलिए क्या आ जाएगा यहाँ पे वॉज आ जाएगा, तो रवि वॉज। और ये जो गो है, गो के साथ क्या लिखेंगे, गोइंग, आईएनजी फॉर्म, तो रवि वॉज गोइंग, उसके बाद टू, फिर मुंबई, ये हमारा आंसर हो जाएगा। और इस तरह से हम लिखेंगे Ravi was going to Mumbai. Now let's see the next question. Ravi, Ravi, uh, sorry, Ram knows me, change into passive voice. Passive voice में चेंज करना है तो सेम रहेगा, ये हमारा सब्जेक्ट, ये वर्ब और ये ऑब्जेक्ट। नो, ये वर्ब की first form, second form knew and third form known. Know, knew and known. और पैसिव वॉइस में हमेशा वर्ब की थर्ड फॉर्म ही यूज की जाती है। तो मी का क्या हो जाएगा, मी जो है ऑब्जेक्टिव केस में है। ऑब्जेक्टिव केस को आप सब्जेक्टिव में लाते हैं, जैसे आई जब सब्जेक्ट में था, ऑब्जेक्ट में हमने मी लिखा, तो वैसे यदि वो मी है तो उसको हम इस जगह पे लाएँगे, सब्जेक्ट की जगह पे, तो क्या लिखेंगे, मी का क्या हो जाएगा, फिर से आई हो जाएगा, अस का क्या हो जाएगा, वी हो जाएगा। तो इसको आप याद रखेंगे। तो ये हो जाएगा आई। अब आई के साथ क्या आएगा, आई के साथ आएगा प्रेजेंट में, है ना, प्रेजेंट की बात हो रही है, तो प्रेजेंट में किसका किसका यूज करते हैं, प्रेजेंट इंडेफिनिट में। प्रेजेंट इंडेफिनिट में हम is, am, Is, am and are का यूज करते हैं, तीनों हेल्पिंग वर्ब का यूज करते हैं। तो इज का यूज किसके साथ करते हैं? इज का यूज ही, सी, इट और वन सब्जेक्ट के साथ, वन सब्जेक्ट के साथ हम इज का यूज करते हैं। एम का यूज हम आई के साथ करते हैं और आर का use you, we and they और वन प्लस सब्जेक्ट यानी एक से ज़्यादा सब्जेक्ट के साथ आर का यूज करते हैं। तो उसको आप याद रखेंगे प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में इज के साथ, ही सी इट के साथ इज का यूज, ही सी इट और वन सब्जेक्ट के साथ, आई के साथ am, you we they and one plus subject के साथ आर। तो यहाँ पे आई है तो आई के साथ क्या आएगा? I am. अब वर्ब की third form know, knew and known, तो क्या आ जाएगा? नून। तो I am नून। उसके बाद किसके द्वारा? राम के द्वारा। यहाँ पे हम लिखेंगे राम। अब यहाँ पे हम बाई नहीं लिखेंगे, यहाँ पे हम क्या लिखेंगे? टू। तो ये एक अपवाद है, ज़्यादातर हम क्या लिखते हैं? बाई, इसके द्वारा, उसके द्वारा, तो बाई का यूज़ करते हैं। लेकिन यहाँ पे हम बाई का यूज़ नहीं करेंगे, यहाँ पे किसका यूज़ करेंगे? टू का यूज़ करेंगे। मैं राम से जाना चाहता हूँ, I am known to Ram होगा, ठीक है, बाई राम नहीं होगा। बाकी सारी जगहों पे, बहुत सारी जगह हैं वहाँ पे हम बाई का ही यूज़ करते हैं। तो ये अपवाद है, यहाँ पे आप याद रखेंगे, टू का यूज़ करेंगे। Now let's see the next question. I play tennis, change into perfect tense. Perfect tense में चेंज करना है। मैं टेनिस खेलता हूँ, मैंने टेनिस खेल लिया है या मैं टेनिस खेल चुका हूँ, ऐसा हमें परफेक्ट टेंस में चेंज करना है। तो ये प्रेजेंट टेंस में है, प्रेजेंट सिंपल में है, तो इसको हम प्रेजेंट परफेक्ट में चेंज करेंगे। तो प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में चेंज करने के लिए हम दो हेल्पिंग वर्ब का यूज करते हैं, एक होता है, एक है हैज और एक है हमारा हैव। अब किसके साथ हैज का यूज करें, किसके साथ हैव का यूज करें, तो हैज का यूज देखिए ही, सी, इट और वन सब्जेक्ट के साथ, एक सब्जेक्ट के साथ हम हैज का यूज करते हैं और हैव का यूज हम आई, वी, यू और they plus one plus subject यानी एक सब्जेक्ट से ज़्यादा, एक से ज़्यादा सब्जेक्ट, एक से ज़्यादा सब्जेक्ट के साथ हम हैव का यूज़ करते हैं। तो देखिए ये क्या हो जाएगा। और देखिए परफेक्ट टेंस में प्रेजेंट परफेक्ट रहे, चाहे पास्ट परफेक्ट रहे, चाहे फ्यूचर परफेक्ट रहे, हमेशा हम वर्ब की थर्ड फॉर्म यूज़ करते हैं। तो यहाँ पे देखिए आई, आई हो जाएगा, आई के साथ क्या आएगा, हैज आएगा कि हैव, हैव आ जाएगा। तो आई हैव और वर्ब की थर्ड फॉर्म, प्ले की थर्ड फॉर्म होती है प्लेड, प्ले प्लेड प्लेड, तो आई हैव प्लेड, उसके बाद टेनिस।
ये हमारा आंसर हो जाएगा, I have played tennis. Now let's see the next question. Write again, make the sentence emphatic. Sentence को एम्फेटिक बनाना है, जोरदार बनाना है। तो हमने पहले ही देखी, देखा हुआ था, हमने पहले ही चर्चा की थी कि प्रेजेंट में या प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में हम डू या फिर डज का यूज़ करते हैं, पास्ट इंडेफिनिट में डीड का यूज़ करते हैं एंड फ्यूचर इंडेफिनिट में हम विल डू या फिर शैल डू का यूज़ करते हैं और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का यूज़ करते हैं। यहाँ पे ये जो सेंटेंस है ये कौन सा सेंटेंस है, ये एक इम्परेटिव सेंटेंस है। अब इम्परेटिव सेंटेंस में हम किसका यूज़ करते हैं भाई, इम्परेटिव सेंटेंस में हम डू का यूज़ करते हैं। तो ये क्या हो जाएगा, डू को हम सामने लिखेंगे और ये हो जाएगा write and again, do write again. फिर से लिखो, फिर से लिखना जरूर। जैसे हम बोलते हैं ना, मेरे घर आना जरूर, do come to my home, do come to my home. या फिर बोलते हैं ना, मुझे मैसेज भेजना जरूर, do send me a message. तो ऐसा, तो इसी तरह से आप जो है, अ, जो भी इम्परेटिव सेंटेंस है उसमें आप डू का यूज़ करेंगे। डू को सामने में लिखेंगे, फिर वर्ब, उसके बाद जो भी, जो भी चीज़ें हैं उसको आप लिखेंगे। तो इस तरह से आप डू एज डायरेक्टेड के क्वेश्चंस को बड़ी ही आसानी से बना सकते हैं। आशा करता हूं कि आपको वीडियो लेक्चर काफ़ी अच्छे से पसंद आया होगा। ये सारी चीज़ें आपके दिमाग में, आपको जो है ये सारी चीज़ें समझ में आई होगी। मैं मिलूंगा एक इंटरेस्टिंग लेसन के साथ नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में। तब तक के लिए धन्यवाद।